Welcome to back Duniya Times में पाकिस्तान में ईरान ने मचाई जबरदस्त तबाही, ताबड़तोड़ एयर स्ट्राइक से थर्राई पाकिस्तान की धरती। जलते पाकिस्तान की हालत पर ओआईसी अब क्यों चुप बैठ गए हैं? जिस 57 देश पाकिस्तान के लिए ओआईसी की बात पर भारत के आगे मुंह खोलता था, वो ओआईसी आज पाकिस्तान की बदहाली पर चुप बैठा है। ओआईसी इस्लामिक सहयोग संगठन की दोहरी मुखौटा का खुल गया है कि ओआईसी भारत के अंदरूनी मामलों में बार बार हस्तक्षेप कर सकता है, लेकिन इस्लामिक देशों में मचे आतंक और हिंसा पर बस चुप रहता है। ओआईसी के अरब देशों ईरान, इराक, सीरिया और पाकिस्तान में हुए हमलों, बम धमाकों में कहीं छुपकर बैठा हुआ है। पाकिस्तान में ईरान का एयर स्ट्राइक, ईरान ने पाकिस्तान में आतंकवादी संगठनों को निशाना बनाया। ओआईसी ने इस हमले पर कोई रुख नहीं दिखाया। भारत के अनुच्छेद 370 को हटाने के फैसला में ओआईसी ने एकतरफा और गलत बताया था और भारत को सभी कदमों को वापस लेने की अपील की थी। ओआईसी के दोहरी मापदंड कि गाजा, ईरान, इराक, सीरिया में हुए हमलों और बम धमाकों पर चुप्पी साधी है और इस्लामिक देशों में मरने वाले मुसलमानों के लिए कोई मदद नहीं की और न गुहार लगाई। ईरान ने बिना किसी वजह के पाकिस्तान के हवाई क्षेत्र में घुस पाकिस्तान में ईरान ने मचाई जबरदस्त तबाही, ताबड़तोड़ एयर स्ट्राइक से थर्राई पाकिस्तान की धरती। जलते पाकिस्तान की हालत पर ओआईसी अब क्यों चुप बैठ गए हैं? जिस 57 देश पाकिस्तान के लिए ओआईसी बात बात पर भारत के आगे मुंह खोलता था, वो ओआईसी आज पाकिस्तान की बदहाली पर चुप बैठा है। पाकिस्तान की जब आतंकवाद पर पोल खुली तो वो इसी ने फिर एक बार आंख बंद कर ली, मुंह पर ताला लगा लिया। शायद इसलिए कि हमला करने वाला ईरान था और यह हमला ईरान ने इसलिए किया क्योंकि वहां आतंकवादी संगठन पनप रहे हैं। खुद को इस्लाम का रक्षक बताने वाला ओआईसी इस्लामिक देशों में मचे बवाल पर आंख बंद करके बैठ गया है। लेकिन वहीं जब बात भारत की हो तो ये बात बात पर बीच में कूद पड़ी देता है। भारत में जब सरकार ने 370 हटाया तो यही ओआईसी मसीहा बनकर कूदा और तब तो कश्मीर में हालात हिंसक तक नहीं थे। इतना ही नहीं, जब हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने 370 को लेकर अपना फैसला सुनाया तब भी ओआईसी बीच में कूदा और आज जब अरब देशों में मुसलमान मर रहे हैं।